Welcome to banking process guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IndusInd bank next credit card के बारे में। IndusInd Bank का ये पहला Credit Card है जिसमें आपको यहाँ पर तीन बटन प्रोवाइड किए गए हैं। इन बटन का यूज करके आप different type of transaction complete कर सकते हैं और गाइस आपका एक्सपीरियंस है वो काफी ज्यादा अलग होने वाला है, क्योंकि अभी से पहले शायद ही आपके पास में कोई बटन वाला Credit Card अवेलेबल होगा। आपने अभी तक नॉर्मल Credit Card को यूज किया होगा। नॉर्मली उस Credit Card का यूज हम अपना ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए करते हैं। पीओएस मशीन पर हम स्वाइप करके पेमेंट करते हैं। बट गाइस यहाँ पर आपको इस Credit Card के ऊपर तीन बटन दिए गए हैं। इन बटन को प्रेस करके ट्रांजैक्शन करना होता है। तो ये ट्रांजैक्शन आप कैसे करेंगे और आपको यहाँ पर कितना ज्वाइनिंग फी देना है, बेनिफिट्स आपको कितने मिलेंगे, टोटल डिटेल आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार आपने विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप प्रेस कर लीजिए ताकि आपको Credit Card, लोन और बैंकिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले। IndusInd bank next credit card के वेलकम बेनिफिट के बारे में अगर हम बात करें तो वेलकम बेनिफिट आपको यहाँ पर काफी शानदार प्रोवाइड किए जाते हैं। बट गाइस वेलकम बेनिफिट है यहाँ पर आपका डिपेंड करेगा ज्वाइनिंग फी पर, क्योंकि ज्वाइनिंग फी है आपको यहाँ पर डिफरेंट टाइप से पे करनी होती है। IndusInd Bank ने इस Credit Card के लिए अलग अलग ज्वाइनिंग फी के प्लान बनाए हैं। जिस प्लान को आप यहाँ पर चूज करेंगे, उसका पेमेंट करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर Joining बेनिफिट प्रोवाइड किया जाएगा। इस Credit Card का मिनिमम प्लान है वो three thousand nine hundred ninety nine rupees plus GST है। ये इस Credit Card का बेस प्लान है। ये प्लान अगर आप Credit Card पर लेंगे तो आपको यहाँ पर कोई भी ज्वाइनिंग फी प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। बट गाइस 5000 से अबव अगर आप ज्वाइनिंग प्लान को चूज करते हैं और पे करते हैं तो आप जितने अमाउंट का ज्वाइनिंग फी पे करेंगे उतना ही आपको यहाँ पर गिफ्ट वाउचर प्रोवाइड किया जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको ओनली फॉर ज्वाइनिंग फी ही पे करना है, नेक्स्ट ईयर से रिन्यूअल फी आपको पे नहीं करना है। तो अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा एक आइडिया लगाए कि ज्वाइनिंग फी का प्लान है वो आप 5000 से अबव का ले लीजिए, आपको उतने ही अमाउंट का यहाँ पर वाउचर प्रोवाइड किया जाएगा। आपका पेमेंट भी वाउचर के फॉर्म में रिफंड हो जाएगा और नेक्स्ट ईयर से तो आपको पेमेंट करना ही नहीं है, आपका Credit Card है वो यहाँ पर Lifetime फ्री होने वाला है। और इस Credit Card में आपको काफी अच्छे बेनिफिट भी मिलने वाले हैं। Credit Card के बेनिफिट के बारे में अगर हम बात करें तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया है, Credit Card में आपको तीन बटन प्रोवाइड किए गए हैं। First pay with credit, second pay with reward और थर्ड पे विथ ईएमआई। ये बटन प्रेस करके आपको डिफरेंट कैटेगरी में ट्रांजैक्शन करने होते हैं। लेकिन गाइस याद रहे, तीन बटन आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। इन बटन को प्रेस करने के बाद में आपको यहाँ पर सिक्स मिनट दिए जाएंगे, उन मिनट के अंदर आपको अपना ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना होगा। मान लीजिए आप किसी मॉल में विजिट करते हैं, वहां पर आप कोई शॉपिंग कर लेते हैं, तो जितना भी अमाउंट आप पे करना चाहते हैं उसके लिए आपको अपना बटन प्रेस करना होगा। एग्जाम्पल के लिए अगर आप क्रेडिट लिमिट में से पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको पहला बटन प्रेस करना है, यहां पर एक लाइट ब्लिंक करेंगी, उसके बाद में आपको अपना ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना होगा। आपकी क्रेडिट लिमिट में से आपका ट्रांजैक्शन है वो यहां पर सक्सेसफुली कंप्लीट किया जाएगा। बट गाइस मान लीजिए आपके पास में कोई रिवॉर्ड पॉइंट है, रिवॉर्ड पॉइंट आपने बहुत सारे कलेक्ट कर लिए हैं, तो उनका पेमेंट करने के लिए आपको यहां पर सेकंड बटन को स्विच करना होगा। सेकंड बटन को आप यहां पर प्रेस करेंगे, यहां पर भी एक लाइट ब्लिंक होगी, उसके बाद में आपको अपना ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना होगा। जितने भी आपके रिवॉर्ड पॉइंट है, आपने जो रिवॉर्ड पॉइंट कलेक्ट किए हैं उनके थ्रू आपका यहां पर पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। और गाइस थर्ड ऑप्शन है ईएमआई का। ईएमआई का ऑप्शन काफी ज्यादा आपको यहां पर हेल्प करेगा, क्योंकि गाइस आप अगर शॉपिंग करते हैं किसी मॉल या फिर स्टोर से, वहां पर पीओएस मशीन अवेलेबल है, तो उसी के थ्रू आपको यहां पर डायरेक्ट ईएमआई में ट्रांजैक्शन करने का ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएगा। अब गाइस आपके माइंड में सवाल होगा कि ईएमआई का ट्रांजैक्शन तो हम नॉर्मली ऑनलाइन या फिर अपने नेट बैंकिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, बट गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप इस बटन का यूज करके ईएमआई में ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको यहाँ पर दो बेनिफिट प्रोवाइड किए जाएंगे। पहला, आपको यहाँ पर कोई भी प्रोसेसिंग फी नहीं लगने वाला है, फिर चाहे आपका कितना भी अमाउंट क्यों ना हो। और सेकंड बेनिफिट आपका यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट पर प्रोवाइड किया जाता है। आपको यहाँ पर एस्टिमेटेड 12% का rate of interest per annum के अकॉर्डिंग लगाया जाता है। और गाइस आप ईएमआई कैसे करेंगे, तो ईएमआई करने के लिए आपको थर्ड बटन प्रेस करना होगा। लाइट ब्लिंक करेगी, मान लीजिए सिक्स पर ब्लिंक करती है तो आपका टेन्योर है वो सिक्स मंथ का सूज हो जाएगा। अगर आपको ज्यादा टेन्योर सूज करना है तो वो बटन आपको फिर से पे करना होगा। लाइट ब्लिंक होती है ट्वेल्व मंथ पर, एटीन मंथ पर, ट्वेंटी फोर मंथ पर, ये जो टेन्योर है वो आप उसी बटन को प्रेस करके सूज कर सकते हैं। तो गाइस काफी बढ़िया बेनिफिट है, काफी यूनिक बेनिफिट है, शायद ही आपके पास में कोई बटन वाला credit card होगा। लेकिन गाइस आपको यहाँ पर समझना होगा, ये जो बटन की फैसिलिटीज है, बटन से आप जो ट्रांजैक्शन करेंगे, ये फैसिलिटी आपको ओनली फॉर ऑफलाइन स्टोर या फिर ऑफलाइन आप पेमेंट करेंगे वहां पर देखने को मिलेगी। अगर आपको इस credit card से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना है तो फिर आप जो नॉर्मली credit card को यूज करते हैं, अपने कार्ड का नंबर एंटर करके, expiry, month and year enter करके, वही तरीका आपको यहां पर करना होगा ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए। इनके अलावा IndusInd Nexxt Credit Card में आपको मूवीज का भी बेनिफिट मिलता है। अगर आप बुक माई शो ऐप के थ्रू इस credit card का यूज करके एक टिकट को बुक करेंगे तो आपको सेकंड टिकट यहां पर फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। ये बेनिफिट आप एक महीने में दो बार ले सकते हैं, लेकिन गाइस सेकंड टिकट की जो वैल्यू होती है, जो मनी होती है, वो आपके यहाँ पर मैक्सिमम 200 होनी चाहिए।
200 से अगर आपका अमाउंट कम होगा तो वो टिकट डेफिनेटली आपको यहाँ पर फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पर आपको प्रायोरिटी पास की मेंबरशिप भी प्रोवाइड की जाती है। बट गाइस पहली बार कोई ऐसा Credit Card है जिसमें आपको इंटरनेशनल लॉन्च एक्सेस नहीं मिलते हैं और डोमेस्टिक लॉन्च एक्सेस भी आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे। प्रायोरिटी पास की मेंबरशिप आपको ओनली फॉर दी जाती है। बट गाइस इसमें अगर आप इंडसइंड ट्रेवल प्लस का मेंबरशिप लेते हैं तो आपको यहाँ पर eight complimentary international domestic lounge access देखने को मिल जाएंगे। अगर आप मेंबरशिप नहीं लेंगे तो आपको यहाँ पर पर विजिट पर या फिर जब आप लॉन्ज एक्सेस इंटरनेशनल यूज करेंगे तो आपको 27 यूएसडी यूनाइटेड स्टेट डॉलर आपको पे करने होंगे। और गाइस यहाँ पर जो आप ये एक्सटर्नल मेंबरशिप लेते हैं उसका अमाउंट यहाँ पर फाइव थाउजेंड रुपीज है। तो गाइस अगर आप ट्रेवल करते हैं तो ही आपको ये लेना है, अन्यथा आपको इस बेनिफिट की तरफ देखने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि आपके कोई काम का नहीं है। इस Credit Card में आपको यहाँ पर फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ भी देखने को मिलता है। इंडिया के किसी भी फ्यूल स्टेशन पर आप पेट्रोल फिल करवाते हैं, फ्यूल पर स्पेंड करते हैं तो आपको यहाँ पर वन परसेंट का सरचार्ज वेव ऑफ देखने को मिलेगा। बट इसके लिए आपका ट्रांजैक्शन है वो मिनिमम 400 होना चाहिए और मैक्सिमम 4000 का। इनके बीच में अगर आपका ट्रांजैक्शन है तो वन परसेंट का सरचार्ज आपका वेव ऑफ किया जाएगा। IndusInd Bank इस Credit Card में आपको ऑटो असिस्टेंस की फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करता है। डिस्प्ले पर आपको मैं 24 फोर इंटू सेवन आवर्स नंबर भी प्रोवाइड कर लूंगा। इस नंबर पर आप ऑटो असिस्टेंस सर्विस भी ले सकते हैं। मान लीजिए आप कार से ड्राइव कर रहे हैं, आपकी कार खराब हो जाती है, पंचर हो जाती है, ऐसी स्थिति में आपको इस नंबर पर कॉल करना होता है और यहां से आपको जल्दी से जल्दी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। अगर गाइस बात करें IndusInd Nexxt Credit Card के रिवॉर्ड सिस्टम के बारे में तो आपको यहाँ पर एवरी वन फिफ्टी रुपीज स्पेंड करने पर एक रिवॉर्ड पॉइंट प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन गाइस आपके रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू आपको यहाँ पर वन रुपीज मिलने वाली है। अगर आप कैश में रिडीम करते हैं तो आपको वन रुपीज यहाँ पर वैल्यू मिलेगी। बाकी आप प्रोडक्ट कैटलॉग और एयर माइल पर भी रिडीम कर सकते हैं। तो रिवॉर्ड पॉइंट का काफी अच्छा बेनिफिट आपको यहाँ पर प्रोवाइड हो जाता है। आपको इस Credit Card में इंश्योरेंस के भी बेनिफिट मिलते हैं। इस Credit Card में आपको 25 लाख का एयर एक्सीडेंटल कवर मिलता है। साथ ही आपको जीरो लॉस्ट लाइबिलिटी कवर भी प्रोवाइड किया जाता है। इनके अलावा गाइस मैंने आपको प्रायोरिटी पास मेंबरशिप बताई है, वहां पर भी आपको बहुत से इंश्योरेंस प्रोवाइड हो जाते हैं। अब गाइस फाइनली हम ज्वाइनिंग फी के बारे में बात करेंगे। तो वैसे तो मैंने आपको पहले ही स्टार्टिंग में क्लियर कर लिया है, जितना आप यहाँ पर ज्वाइनिंग फी से इस Credit Card को लेंगे उतना ही आपको यहाँ पर गिफ्ट वाउचर प्रोवाइड किया जाएगा। बट गाइस बेस्ट प्लान यानी कि three thousand nine hundred ninety nine rupees का अगर आप प्लान लेते हैं तो इसमें आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग बेनिफिट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। तो गाइस आप माइंड से काम लीजिए, अगर आप फाइव थाउजेंड से ज्वाइन करेंगे तो आपको यहाँ पर सेम टू सेम अमाउंट का वाउचर मिल जाएगा, गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा और सेकेंड ईयर से आपको कोई भी फी पे नहीं करना है, इसका रिन्यूअल फी बिल्कुल भी नहीं है। Credit card आपके लिए Lifetime free है। तो इतना दिमाग आप लगा लीजिए अगर Credit card को आप अप्लाई कर रहे हैं। एंड गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे Credit card को अप्लाई कैसे करें या फिर इसके लिए इनकम एलिजिबिलिटी कितनी है। तो इनकम एलिजिबिलिटी यहाँ पर आपकी स्टेबल इनकम होनी चाहिए आपके अकाउंट में और आपका क्रेडिट स्कोर है वो गुड होना चाहिए। ये दोनों अगर सही है तो डेफिनेटली आप IndusInd Nexxt credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और गाइस अप्लाई करने के लिए आपको वीडियो के डाउन में डायरेक्टली लिंक मिल जाएगा, लिंक पर आपको क्लिक करना है। IndusInd Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। वहां पर आपको अपने मोबाइल नंबर, पैन कार्ड, जो भी आपकी डिटेल है वो डिटेल एंटर करके आपको IndusInd bank credit card की एप्लीकेशन को सबमिट कर लीजिए। Credit card की एप्लीकेशन आप सबमिट करेंगे तो उसके बाद में IndusInd Bank के जिस भी Credit card के लिए आप एलिजिबल होंगे वो Credit card आपके सामने रहेगा। तो I hope उस Credit card को आप ले सकते हैं। कार्ड की एप्लीकेशन जैसे ही आपकी अप्रूव होती है तो seven to ten working days में आपका Credit card भी डिस्पैच करके प्रोवाइड किया जाता है। I hope कि ये इंफॉर्मेशन आपके लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव रही होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ में और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको Credit card, लोन और बैंकिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।